शिशुपाल का वध श्री कृष्ण ने कैसे किया था? Gita में भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को बताया था कि इस धरती पर जब भी पाप और अधर्म की अत्यधिक वृद्धि होने लगती है, तब तब मैं इस धरती पर किसी न किसी रूप में अवतार लेकर पापियों का नाश करता हूँ और धर्म की स्थापना का महत्वपूर्ण कार्य करता हूँ। उदाहरण के तौर पर Varaha के अवतार में भगवान ने Hiranyaksha को तो Narasimha के अवतार में Hiranyakashipu का वध किया, राम के अवतार में Ravana का अंत हुआ और Krishna के अवतार में पापी Kansa का वध हुआ। यहाँ पर बात आती है Mahabharata की कथा की। Mahabharata में shishupal का वध किस प्रकार Shri Bhagwan ने किया था, यह हम जानने का प्रयास करेंगे। आप तो जानते ही होंगे कि Shri Krishna के पिता Vasudeva थे, लेकिन बहुत कम ही लोगों को यह पता है कि Shri Krishna की पांच बुआ थी। शिशुपाल Shri Krishna की बुआ का ही पुत्र था और इस तरह वह Shri Krishna का भाई ही रिश्ते में था। पहले यह जान लेते हैं कि Vasudev की पांच बहन कौन-कौन थी। भागवत पुराण कहता है कि राजा सूरसेन के पुत्र Vasudev थे। पृथा, श्रुतदेवा, श्रुतकीर्ति, श्रुतश्रवा, राजधी देवी ये पांच नाम Vasudev की बहनों के हैं। गौरतलब है कि पृथा का ही नाम कुंती है, जिसका लालन पालन राजा कुंती भोज ने किया था, क्योंकि उस राजा ने सूरसेन से पृथा को गोद ले लिया था। आपको बता दें कि यही पृथा पांडवों की मां कुंती थी, इसलिए Gita में कृष्ण जी ने अर्जुन को पृथा पुत्र कहकर भी संबोधित किया है। श्रुतश्रवा Vasudev की चतुर्थ बहन थी, जिनका विवाह चेदीराज के राजा दमघोष के संग हुआ था और इन्हीं के पुत्र का नाम शिशुपाल था। शिशुपाल के जन्म और मृत्यु दोनों की कहानी रोचक है। आइए इन रहस्यों पर से पर्दा उठाते हैं। Mahabharata ग्रंथ के अनुसार शिशुपाल जन्म के समय के कुछ अजीब थे। उस वक्त इसके शरीर में तीन आंखें और चार हाथ थे, जिसके कारण यह अजीब दिखता था। जन्म लेते ही शिशुपाल ने गधे जैसी आवाज में चीखने चिल्लाने लगा था। इन कारणों से इसके माता-पिता और सगे संबंधी बहुत रोने लगे थे। अतः सभी ने राजा दमघोष को यह सलाह दी थी कि इस बच्चे को त्याग दिया जाए। राजसभा में यह सब विचार हो ही रहा था कि तभी एकदम से अचानक यह आकाशवाणी हुई थी कि हे राजा दमघोष और श्रुतश्रवा, आप लोग तनिक भी चिंतित ना हो। यह बच्चा बड़ा होकर बेहद बलवान होगा, उसको मत त्याग करो, इसका पालन पोषण करना। उस आकाशवाणी की एक बात बहुत खास थी, जिसमें यह बताया गया था कि जिसकी गोद में इस बालक को रखने पर इसके दो हाथ और एक नेत्र गायब हो जाएंगे। समझ लेना कि वही व्यक्ति इस बालक की मौत का कारण बनेगा। आकाशवाणी बंद होने पर उस बच्चे को अपना लिया गया और उसके माता-पिता उसका पालन पोषण करने लगे। कुछ ही दिनों में इस आश्चर्यजनक बालक की खबर उस राज्य से दूर-दूर तक फैलने लगी। दूर-दूर के राजा लोग राजा दमघोष के पास उस बालक के दर्शन की आकांक्षा लेकर आते थे।
राजा दमघोष सभी का आदर सम्मान करते थे। इसी तरह खबर मिलने पर श्री कृष्ण भी मथुरा से अपने बड़े भाई बलराम के साथ इस बालक को देखने के लिए राजा दमघोष के पास पहुंचे। Shri Krishna और बलराम के वहां आने पर उनकी बुआ बेहद प्रसन्न हुई। बुआ श्रुतश्रवा ने दोनों का बहुत स्वागत सत्कार किया। जब Shri Krishna ने अपनी बुआ से उस बालक को देखने की इच्छा जाहिर की, तब बुआ ने अपने उस बच्चे को Shri Krishna की गोद में थमा दिया। लेकिन यह क्या हुआ? जैसे ही Shri Krishna ने उस लड़के को अपनी गोद में लिया, ठीक वैसे ही घटित हो गया जैसा उस बालक के जन्म के समय आकाशवाणी में बताया गया था। उसके तीसरे नेत्र और दो भुजाएं लुप्त हो गई। अब वह साधारण बालक की तरह हो गया। परंतु श्रुतश्रवा को यह डर सताने लगा कि इस बालक की मौत का कारण इसी का भाई कृष्ण ही होगा। इस घटना के बाद श्रुतश्रवा ने Shri Krishna से कहा कि यह बालक तुम्हारा भाई है, इसकी गलती को अपनी बुआ को याद करके माफ कर देना। तब Shri Krishna ने उन्हें कहा कि इसके सौ अपराध मैं क्षमा कर दूंगा, यह मेरा आपको वादा है। प्रसिद्ध है कि पांडवों ने जब राजसूय यज्ञ का आयोजन किया था, तब Shri Krishna का चयन अग्र पूजा हेतु की गई थी, परंतु शिशुपाल ने इस बात का विरोध किया था और Shri Krishna को भरे दरबार में ढेरों अपशब्द सुनाए थे। तब सौ अपराधों को क्षमा कर देने के बाद भी जब शिशुपाल ने कृष्ण का विरोध जारी रखा, तब Shri Krishna ने अपने सुदर्शन चक्र से शिशुपाल का सिर काट कर धड़ से अलग कर दिया। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।